जब हम बात करें syphilis के बारे में, syphilis के कौन से टेस्ट होते हैं, अगर आपने Rpr टेस्ट करवाया है, वीडीआरएल टेस्ट करवाया है, TPHA test करवाया है, अगर वो पॉजिटिव आ जाते हैं तो क्या ट्रीटमेंट होता है। ये काफ़ी कमेंट्स मेरे को मिल रहे थे देखने के लिए, ठीक है, काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे क्योंकि मैंने पहले भी दो, दो वीडियो बनाई है, वो काफ़ी पसंद आई है लोगों को, तो उसी के ऊपर आज मैं वीडियो बना रहा हूँ। भाई आपको syphilis हो जाता है तो आपको कौन सा टेस्ट करवाना होता है, कैसे पता चलेगा आपको कि आपका syphilis ठीक होने लग रहा है, नहीं होने लग रहा है, क्या ट्रीटमेंट होता है इसका, क्या इलाज होता है, कितने टाइम में ठीक हो जाता है, ठीक है, पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी। तो चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को आप पूरा देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा मेरे को। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो देखिए syphilis क्या होती है। syphilis एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ होती है। अगर कोई इंसान अपने अधिक एक से अधिक पार्टनरशिप के साथ रिलेशनशिप बनाता है, ठीक है, विदाउट किसी सेफ्टी के साथ में, तो उन लोगों को syphilis होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं कि किसी कॉन्टैक्ट से नहीं फैलती है ऐसे। तो ये एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ होती है, ठीक है। इसकी वीडियो मैंने कंप्लीट वीडियो बना रखी, क्या सिम्टम होते हैं, कितने टाइप की होती है, आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा, आपको एंड मिलेगी। अब बात करते हैं अगर किसी का Rpr पॉजिटिव होता है, किसी का TPHA positive आ जाता है, उसको हम नेगेटिव कैसे करेंगे। ये कमेंट्स मेरे पास में ज़्यादा आ रहे थे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ syphilis के लिए कुछ टेस्ट होते हैं, वो टेस्ट अगर आपके पॉजिटिव आ जाते हैं तो आपको उसका इलाज लेने की ज़रूरत होती है, ठीक है। कुछ सवाल हैं, कुछ सवाल हैं यहाँ पे, मैं वो बता देता हूँ। काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे भाई syphilis के लिए कौन कौन से टेस्ट करवाने चाहिए होते हैं, हमें कैसे पता चलेगा कि हमें syphilis है या हमें syphilis का इलाज लेना है या ट्रीटमेंट करवाना चाहिए या नहीं करवाना चाहिए, ठीक है, कौन से इंजेक्शन होते हैं और कितने टाइम में ठीक हो जाता है, ठीक है, इंजेक्शन कितने कितने टाइम में लगते हैं, ये सारे क्वेश्चन थे, उन सभी को लेके मैं आया हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं syphilis का हमें पता कैसे चलेगा हमें syphilis हो रखी है। अगर आप किसी डॉक्टर दिखाने जाते हैं वो आपको लिखते हैं भाई आपको वीडीआरएल टेस्ट करवाना है, Rpr टेस्ट करवाना है या TPHA test करवाना है। ये तीनों टेस्ट अगर आपके पॉजिटिव आते हैं तो आपको syphilis है, तो आपको अपना ट्रीटमेंट शुरू कर देना चाहिए, वहीं से आपका इलाज अपना शुरू कर देना चाहिए। Rpr टेस्ट भी होने लग, लग चुका है, तो ये दोनों अगर Rpr टाइटर आपका आ जाता है मोर देन 1:8, ठीक है, अगर Rpr का टाइटर आपका मोर देन 1:8 आ रहा है, ठीक है, और आपका TPHA positive है तो आपको syphilis है, आपको अपना ट्रीटमेंट शुरू कर देना चाहिए। अगर आपको इलाज करवाना है तो आप कहाँ पे जाएंगे? देखिए syphilis के इलाज के लिए आपको या तो स्किन के डॉक्टर डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाना पड़ेगा या फिर आपको एमडी फिजिशियन के पास जाना पड़ेगा। जो मेडिसिन फिजिशियन होते हैं उनको आपको जाकर दिखाना पड़ेगा। ये दो डॉक्टर होते हैं जो आपका इलाज करते हैं। अब बात करते हैं अगर ये नेगेटिव कैसे होंगे और उनके क्या इंजेक्शन लगते हैं। देखिए आपने पता चल चुका है कि आपका आरपीआर पॉजिटिव है, more than one is to eight का टाइटर है और TPHA आपका पॉजिटिव है, ठीक है। उसके बाद आप डॉक्टर पास जाते हैं तो डॉक्टर आपका क्या करता है कि उसमें आपको या तो पेनिसिलिन के इंजेक्शन दिए जाते हैं या आपको डॉक्सीसाइक्लिन की टैबलेट दी जाती है। तो अगर आपको पेनिसिलिन के इंजेक्शन नहीं मिलते हैं आपके एरिया में तो आप डॉक्सीसाइक्लिन की टैबलेट लिखेंगे डॉक्टर, आप उसको लीजिएगा, ठीक है। अगर इंजेक्शन मिल जाते हैं तो बेटर होता है आप इंजेक्शन लें। इंजेक्शन का शेड्यूल क्या होता है, छः इंजेक्शन लगते हैं, बारह बारह लाख यूनिट के इंजेक्शन होते हैं। तो छः इंजेक्शन, इसमें टोटल छः इंजेक्शन लगाए जाते हैं, सिक्स इंजेक्शन टोटल, ठीक है। एक बार में दो इंजेक्शन लगाए जाते हैं आपके, ठीक है। इसका शेड्यूल होता है जीरो एट फिफ्टीन, यानी कि आपको वन वन वीक में लगता है। एक बार आप डॉक्टर पर इंजेक्शन लगवाने जाते हैं तो वो आपको दो इंजेक्शन लगाएंगे। इंजेक्शन आता है ये ड्राई पाउडर फॉर्म में, इसके साथ में वाटर की बोतल आती है, स्टराइल वाटर की बोतल, उसमें रिकॉन्स्टिट्यूट करते हैं। उसके बाद वो आपको लेफ्ट और राइट बटक पे लगाते हैं। बटक यानी कि आपके लेफ्ट और राइट कुल्ले पे लगाए जाते हैं ये, ठीक है। और ये इंजेक्शन लगाने से पहले एक हाथ के ऊपर एक स्किन एलर्जी टेस्ट किया जाता है, इसको हाइपर सेंसिटिविटी टेस्ट कहा जाता है, क्योंकि ये इंजेक्शन किसी किसी को एलर्जी भी करते हैं, ठीक है। अगर आपको इसके इसकी इंजेक्शन से एलर्जी है तो फिर आपको टैबलेट देनी पड़ेगी अगर ज़्यादा एलर्जी हो रखी है तो। लेकिन जब भी आप इंजेक्शन लगवाने जाओगे तो डॉक्टर आपके हाथ पे थोड़ा इंजेक्शन लगाएंगे, उसके बाद अगर आपको कोई एलर्जी नहीं होती है तो फिर वो आपको इंजेक्शन लगाते हैं। इस तरह से आपको वन वन वीक के शेड्यूल पे टोटल छः इंजेक्शन लगवाने हैं, ठीक है। एक साथ में दो इंजेक्शन लगेंगे, दोनों इंजेक्शन अपनी लेफ्ट और राइट बटक पे लगते हैं। अगर आपको इंजेक्शन नहीं मिल रहा आपके एरिया में तो आपको टैबलेट भी ले सकते हैं, मॉर्निंग टू इवनिंग एक एक टैबलेट लेनी होती है। जो भी आपको डॉक्टर सलाह करेंगे उसके हिसाब से आपको ट्रीटमेंट लेना है, ठीक है। अब बात करते हैं कि भाई आरपीआर आपका TPHA नेगेटिव कब होता है। देखिए, अगर आपका आरपीआर है या वीडीआरएल है या TPHA positive आ रखा है तो तीन इंजेक्शन यानी कि टोटल छः इंजेक्शन लेने के बाद में आपको आरपीआर का टाइटर करवाना है। इस बात का ध्यान दीजिएगा, छः इंजेक्शन लेने के बाद में आपको सिक्स मंथ के बाद, छः इंजेक्शन लेने के सिक्स मंथ के बाद में आपको आरपीआर टाइटर करवाना है। अगर वो टाइटर आपका पहले वाले रिजल्ट के बजाय एक चौथाई हिस्सा कम होता है तो इसका मतलब ये है कि आपका वीडीआर जो है, आपका आरपीआर जो है वो नेगेटिव होने लग रहा है। इससे आपको पता चलेगा, ठीक है। इंजेक्शन लगवाने के छः महीने बाद में आपको आरपीआर टेस्ट का टाइटर करवाना है। वो अब टाइटर आपका पहले जो टाइटर था उससे एक चौथा हिस्सा कम हो जाएगा। अगर आपका titre one is to four hundred है तो आपका titre one is to one hundred मिलेगा एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। क्योंकि आरपीआर का टाइटर जो होता है वो अलग अलग मिलेगा आपको रिपोर्टों में। तो उसकी रिपोर्ट यानी कि आप ये समझ लीजिए इंजेक्शन लेने के बाद में छः महीने बाद में अगर आप टेस्ट करवाओगे तो उसमें आपकी जो वैल्यू है वो कम होनी चाहिए, ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
तब आप समझ लीजिएगा आपका जो ठीक होने लग रहे हैं आप, ठीक है। अब बात करते हैं TPHA और VDRL नेगेटिव कब होते हैं, RPR नेगेटिव कब होते हैं। देखिए किसी किसी पेशेंट को ये बिल्कुल RPR तो आपका नेगेटिव हो जाता है, सिक्स मंथ में, एक साल में, डेढ़ साल में आपका नेगेटिव आ जाता है रिजल्ट। बट TPHA जो होता है वो किसी किसी का नेगेटिव हो भी जाता है, किसी किसी का नेगेटिव नहीं भी होता है, ठीक है। बट आपको ट्रीटमेंट ज़रूर लेना है। ट्रीटमेंट के बाद में आपको कोई टेंशन नहीं होती, आप किसी भी तरह से रह सकते हैं, ठीक है। आपके फैमिली में जो बच्चे होते हैं उनको कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। अगर आप अनमेरिड हैं, शादी करते हैं, तो ट्रीटमेंट लेने के बाद में, इलाज लेने के बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, ठीक है। तो यही जानकारी थी, क्योंकि ये एक इंजेक्शन जो पेनिसिलिन ज़्यादा महंगा भी नहीं होता, बीस रुपये के आसपास इंजेक्शन आता है। तो ये टोटल छः इंजेक्शन आपको लेने होते हैं। अगर इंजेक्शन सूट नहीं करता है आपको तो आपको मेडिसिन लेनी होती है। और आपको दिखाने के लिए आपके अपने एरिया में किसी भी हॉस्पिटल में, प्राइवेट में या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आप जा सकते हैं। छोटे क्लिनिक पे ना जाएं, क्योंकि छोटे क्लिनिक पे कई बार किसी को एलर्जी हो जाती है, दिक्कत हो जाती है, तो वहाँ पे डॉक्टर अवेलेबल नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये सभी सवाल थे आप सभी के। आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब भी आप किसी डॉक्टर को दिखाएं, जो भी दवाई लेते हैं आप डॉक्टर की सलाह से लें। ये देखिए मैं आपको बता रहा हूँ आप किस हिसाब से दवाई लें, नहीं, डॉक्टर को दिखाना है पहले, उसके बाद डॉक्टर आपको दवाई एडवाइस करेंगे, वो दवाई उसके अनुसार ही लेनी है आपको। मेरा काम आपको सिर्फ एडवाइस करना है कि भाई आपने कौन से टेस्ट करवाए हैं, कितना टाइटर है। अगर आपका टाइटर RPR का वन टू एट से नीचे है तो उसका ट्रीटमेंट आपको लेना है, तो वो आपके डॉक्टर बताएंगे। अगर आपका TPHA नेगेटिव आ रहा है तो आपको ज़रूरत नहीं होती उस कंडीशन में। ये अगर RPR आपका VDRL और TPHA तीनों पॉजिटिव होते हैं और RPR का टाइटर वन टू एट से ज़्यादा होता है तो आपका ट्रीटमेंट वहाँ पे इलाज शुरू कर देना चाहिए, ठीक है। ये सब इलाज होने के बाद में आपको ज़रूर आराम मिलता है। पूरा ट्रीटमेंट लें, कोई ट्रीटमेंट बीच में ना छोड़ें, ठीक है। पूरा ट्रीटमेंट लेने के बाद में आपको ज़रूर आराम मिलेगा। कुछ टाइम लग जाता है क्योंकि हमारी बॉडी को रिस्पॉन्स करने में, क्योंकि बॉडी कई बार इम्यूनिटी के ऊपर डिपेंड होती है कोई भी बीमारी को ख़त्म करने में। तो अगर आपकी इम्यूनिटी पावर अच्छी होगी तो बीमारी जल्दी रिकवरी हो जाती है, ठीक है। उसके बाद में आप अच्छे हेल्थी, अपना काम में कोई फ़र्क नहीं आता, किसी तरह कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मेन उद्देश्य ये था, आप लोगों को काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि मेरा VDRL नेगेटिव नहीं हो रहा, मेरा RPR नेगेटिव नहीं हो रहा, TPHA positive तो क्या करें, ठीक है। तो आप सभी के सवाल इस वीडियो के अंदर मैंने कंप्लीट कर दिए हैं, जो भी आपके सवाल थे। TPHA नेगेटिव हो भी जाता है किसी का, किसी का नहीं होता है। RPR आपका कुछ टाइम बाद में नेगेटिव हो जाता है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। बट आपको अपना कोर्स जो होता है मेडिसिन का जो कोर्स है वो कंप्लीट करना है और कोई भी दवाई अपनी मर्जी से नहीं लेनी है, क्योंकि ये दवाइयाँ काफ़ी सेंसिटिव होती हैं, काफ़ी एलर्जी करती हैं। तो जब भी कोई दवाई ले अपने डॉक्टर की सलाह से लें, डॉक्टर से प्रॉपरली कन्फर्म करें भाई कितने दिन दवाई खानी है, उसके बाद फिर आपको डॉक्टर को दिखाना है।
स्किन के और जनरल मेडिसिन के डॉक्टर दो होते हैं इनके स्पेशलिस्ट, उन्हीं को आपको ये दिखाना है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। जो भी आपके सवाल थे वो मैंने बता दिए हैं और आपको चैनल में फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस तरह की और वीडियो आपको मिलती रहेंगी। आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे। अगर आपको कोई सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिए गाइस। Thank you.